नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूं आपकी अपनी होस्ट एंड दोस्त, आपके अपने यूट्यूब परिवार में, आपके अपने यूट्यूब चैनल में। हाँ जी, किस तरह सोने हो? सब बढ़िया, खुश? आप खुश रहें, मस्त रहें, बिंदास रहें। आपके पितरों की खूब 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 अच्छा जन्म अगले जन्म में हो। मतलब अब आपके पितृ कहीं ना कहीं स्वर्ग में या कहीं ना कहीं नर्क में हैं, हमें नहीं पता वो कहाँ हैं। कि जिन लोगों ने सुसाइड कर लिया है वो लोग तो धरती पर ही हैं, क्योंकि आप अगर भगवान के दिए हुए इस जीवन को उसकी मर्जी के बिना अगर छोड़ते हैं तो जब तक आपको इस धरती पर ही रहना पड़ता है जब तक भगवान ने आपको जीवन दिया था। काश ये बात हर उस व्यक्ति को सुसाइड करने से पहले पता हो तो वो सुसाइड ना करे। सभी बड़ों को मेरा नतमस्तक, मुझे आशीर्वाद दीजिएगा, मैं सदा सुहागन रहूं और आप लोगों के प्यार और धैर्य और विश्वास और आपकी एनर्जीज़ की और आपकी पॉजिटिव वाइब्स की, आपके आशीर्वाद की मुझे बहुत सख्त ज़रूरत है। आज हम बात करेंगे शिवरात्रि वॉल्यूम सिक्स की, जहां पर हम आपको शिवरात्रि के अलग-अलग उपाय बता रहे हैं, जिसमें आज हम श्रृंगार का विशेष महत्व आपको यहाँ बताने वाले हैं कि श्रृंगार होने करने से क्या होता है। लेकिन सबसे पहले बिलीव इन कर्म। अब आपको ना कर्मों पर बिलीव होने लगा है, आप में चेंज आने लगा है। आप सुबह जल्दी उठते हो और आप सुबह जल्दी उठने के बाद नहा रहे हो, धो रहे हो, कबूतरों को बाजरा दे रहे हो, गाय को रोटी दे रहे हो, अपना कूड़ा शाम के टाइम के बाद बाहर नहीं निकाल रहे हो, तो I can see the change in your life. आप में बहुत सारे चेंजेस हैं। बचपन में बहुत हम अपने पेरेंट्स की रिस्पेक्ट किया करते थे, उनके साथ कहीं जाते थे तो उनसे बिना पूछे कुछ भी खाने की चीज़ नहीं लिया करते थे। मौसी, चाया, ताता, चाचा, मोमा, फाफा, जो भी हमारे रिश्ते थे सबको प्रणाम करना, मा, मासी से अच्छे से बात करना, बुआ जी से कुछ मत कहना, बहुत हम रिस्पेक्ट दिया करते थे रिश्तों को। आज वो रिस्पेक्ट नहीं है। आज की जनरेशन का कहना यह है कि मम्मी अगर आपकी बुआ से बनती नहीं है तो बुआ जी प्लीज़ आप मेरे घर आके मेरी माँ की बेइज्जती मत किया करो, मैं माँ के लिए कुछ नहीं सुन सकता। आज ना हमारे पास चाहे जेब में दो रुपये हो या दस रुपये हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। आज हम रिश्ते को तोड़ने में तोड़ने में तोड़ने में बिलीव करते हैं। आज हम अपने रिश्तों को निभाने के लिए तो कुछ बेवकूफ़ लोगों का ऐसा कहना है, गधे लोगों का ऐसा कहना है कि ये ओवर एक्टिंग होती है। किसी के बर्थडे पर उसे केक भेज दो तो क्या ये ओवर एक्टिंग है? गधों के गधों वाले संस्कार होते हैं। किसी को किसी के स्पेशल डे पर याद करना ओवर एक्टिंग नहीं होती है। तो ऐसे बेवकूफ़ लोग जब ऐसी बातें करते हैं तो वो अपने संस्कारों के बारे में बताते हैं कि किस तरह के संस्कारों और घर से हैं वो, किस तरह की शिक्षा उन्होंने ली है। ठीक है, किसी का नाम शिक्षा होने से शिक्षा नहीं मिलती है। मैंने तो ऐसे ऐसी औरतों को देखा है कि जिनका नाम शिक्षा है बट वो शिक्षा से कोसों दूर है, शिक्षा के आसपास शायद एबीसीडी भी नहीं आती उन्हें। ना उन्हें समाज में उठने बैठने की तमीज़ होती है, ना उन्हें संस्कार पता होते हैं, ना उन्हें रिश्ते पता होते हैं, ना उन्हें thank you और सॉरी का एहसास होता है। सॉरी शब्द एक छोटा सा शब्द है, लेकिन दुनिया में अगर आप किसी से पूछें सबसे भारी शब्द क्या है तो वो सॉरी है, क्योंकि ईगो जो है ना वो इतनी भारी हो जाती है कि हम किसी को ना सिर्फ सॉरी नहीं बोल पाते।
आगे बढ़िए, हिम्मत करिए और सॉरी बोलिए। गलती किससे नहीं होती, राम से भी हुई थी, सबसे होती है। सॉरी बोलकर अगर हम आगे चलें रिश्तों को बनाते हुए तो इसे समझदारी कहते हैं, और हम अगर रिश्तों को तोड़ते हुए चलते हैं तो मिलता कुछ भी नहीं है, क्योंकि समाज में ना आप अकेले कभी रह सके ना रहेंगे। जितनी मर्जी अकर कर लीजिए, जब आप मरेंगे ना तो साथ में चार कंधे चाहिए जो आपको शमशान घाट तक लेकर जाएंगे। अगर आप हिंदू हैं, और अगर आप मुसलमान हैं तो भी चाहिए। एक बात मैं आपको बता दूं, धर्म से भले ही आप क्यों ना हो, हम अपने साथ जाते जाते एक पूरा लकड़ी का मतलब एक जो पेड़ है उसे लेकर जाते हैं। हम कहते हैं ना कफन में जेब नहीं होती, हम दुआएं और बददुआएं साथ लेकर जाते हैं, सब हमारे काम आते हैं। तो अपने बैंक बैलेंस को सही करिए, किसी को उसके अच्छे और बुरे वक्त में याद ज़रूर कीजिए, उसे कॉम्प्लीमेंट ज़रूर दीजिए और कोशिश कीजिए कि अपने अंदर पॉजिटिव वाइब्रेशंस को लेकर आप ज़रूर आए। आज हम श्रृंगार की बात करेंगे। 11 मार्च को Mahashivratri है, जिसमें हम दूध, दही, शहद, गोमती चक्र और श्रृंगार और फूल और कई तरह की बातें लगातार अपने वीडियोस में करते आ रहे हैं। आप लगातार वॉल्यूम देख रहे हैं मेरी कि हम किस दिन पर किस भगवान की किस तरह से बात कर रहे हैं। शिवरात्रि वॉल्यूम 6, श्रृंगार भगवान को बेहद पसंद है, और सच बोलिए कि आपको पसंद नहीं है। और फिर अगर वो बात गौरा माँ की हो, शिव परिवार की हो, तो भगवान माँ गौरा को तो सजना संवरना बहुत पसंद है, क्योंकि बहुत समय तक तपस्या कर कर शंकर भगवान को उन्होंने पाया, तो उन्हें श्रृंगार बहुत पसंद है। श्रृंगार करना माँ गौरा को बहुत पसंद है, इसलिए Mahashivratri पर आप अपने पास से चढ़ाने के लिए कुछ लेके जाएं या ना जाएं, लेकिन श्रृंगार ज़रूर लेके जाएं। और श्रृंगार माँ गौरा को ही नहीं, पार्वती जी को ही नहीं, आपको शिव जी जी को भी श्रृंगार करना है। अब वह चाहे दूध से करें, चाहे दही से करें, चाहे बर्फ़ से करें, चाहे अनार से करें, और चाहे फूलों से करें, चाहे उन्हें कपड़े पहना कर करें, चाहे आप, आप ज्वेलरी से करें, बट भगवान दोनों को दूल्हा दुल्हन ज़रूर बनाएं। आप माँ को श्रृंगार चढ़ाने से औरत भाग्यवती बनती है, सौभाग्यवती बनती है, और वो कभी भी उसके जीते जी उसके प्रति की पति की मृत्यु नहीं होती, उसे अपना एक रूप विधवा वाला नहीं देखना पड़ता। अगर आप चाहती हैं तो हर सुहागन को हरी हरी चूड़ियाँ, सिंदूर, मेहंदी, आलता, शीशा, काजल, तेल, ये माँ गौरा को अर्पण ज़रूर करना चाहिए। नाक का भी श्रृंगार करना चाहिए। अगर आप नाक का श्रृंगार करते हैं, केसर से, चंदन से सजावट करते हैं, सजाते हैं कुमकुम से, तो आपका काल सर्प दोष दूर होता है। कार्तिक जी को श्रृंगार करने से, कार्तिक जी की मूर्ति जो है उसे सजाने से, कपड़े पहनाने से, चंदन लगाने से, हार पहनाने से, फूल पहनाने से, श्रृंगार करने से जिन्हें बच्चा नहीं होता उन्हें बच्चे की प्राप्ति होती है। और यहाँ मैं खासकर कहूँगी, जिन्हें बेटा चाहिए उन्हें शिवरात्रि वाले दिन कार्तिकेय जी का श्रृंगार जरूर करना चाहिए अपने हाथों से। नंदी का शिकार करने से आपका नौकरी बहुत जल्दी प्रमोशन में बदलती है, व्यापार अच्छा चलने लगता है, और आपके अपने वाहन का सुख जो होता है, आपकी इच्छा होती है ना कि मैं एक बड़ी गाड़ी लूँ, लग्जरी गाड़ी लूँ, वो गाड़ी का सपना पूरा होता है। शंकर भोले का श्रृंगार करने से और श्रृंगार में भस्म अर्पण करने से आपकी आठों दिशाओं से रास्ते खुल जाते हैं और गुड न्यूज़ आनी शुरू हो जाती है। शंकर भगवान के मंदिर को फूलों से सजवाने से, उसका श्रृंगार करने से आपकी सात पीढ़ियों तक पड़ा हुआ पितृ दोष खत्म हो जाता है। चाहे चुन्नी से श्रृंगार करें, चाहे फूलों से श्रृंगार करें, चाहे लाइट से श्रृंगार करें, और चाहे आप फलों से श्रृंगार करवाएं, पर श्रृंगार करवाएं। शंकर भगवान के मंदिर में यात्रा करवाने पे किसी व्यक्ति को Mahashivratri में या दर्शन कराने से आपका भाग्य अचानक से चमकता है और जिंदगी बदल जाती है, रुके रुके से रास्ते सही हो जाते हैं। लेकिन सबसे पहला तो ये उपाय आप अपने माता पिता के लिए करिए, अपनी सासू माँ के लिए कीजिए, किसी को श्रृंगार करवा दीजिए। अब आप सोचिए कि राखी जी मेरे तो मम्मी पापा भी नहीं है, मैं अनाथ हूँ, ऐसे भी लोग हैं और मेरे मम्मी पापा से मैं मेरे नाराज़ हैं, तो आप एक शिवरात्रि के दिन ना लाइन में लगे होंगे भोले बाबा की, उन्हें जल चढ़ाने के लिए, तो पीछे बहुत लंबी लाइन होगी। कोई आंटी आपको ऐसी दिखे, कोई व्यक्ति ऐसा दिखे जो बच्चे के साथ है, छोटा है बच्चा, उनको जल्दी है, अपनी लाइन से हटकर आप कहिए मैं आपकी जगह पे जाके लग जाता हूँ या लग जाती हूँ, आप मेरी जगह पर दर्शन कर लीजिए। ये है सच्ची भक्ति। लेकिन हम करते क्या हैं, हम जो लोग आते हैं फूल बेलपत्र अर्पण करते हैं, उन्हें उठा उठा कर फेंक देते हैं और भगवान पे एहसान करने जाते हैं। ऐसे जल फेंक रहे होंगे, ऐसे जल फेंक रहे होंगे, जल जा रहा है नहीं जा रहा, हट हट उधर हो, धक्का कैसे दे दिया तूने, वो लोटा मेरा है, ये मेरा। दिल से हाथ रखकर बोलिएगा, क्या ऐसा शिव मंदिर में नहीं होता? आप गौरी शंकर मंदिर जो चांदनी चौक के अंदर शंकर भगवान का इतना बड़ा मंदिर है, वहां पर ये तमाशा हर रोज देख सकते हैं, सोमवार को स्पेशल देख सकते हैं। और Mahashivratri पर तो भगवान को ना बेलपत्र काटे, भांग धतूरा चढ़ा रहे होते, भगवान को वो चुभ रहा होता है। लेकिन जानवरों की तरह इंसान को सिर्फ ये है कि मैंने बड़ा एहसान किया, सुनो भगवान शंकर मैं आया था, फूल भी तेरा तेरे दरबार से लिया, लोटा भी मंदिर का, जल भी मंदिर का, दूध भी मंदिर से ही लिया। अरे इतना एहसान भी क्यों किया? हमारे बुजुर्ग पुराने ज़माने में टोकरियां बनाकर घर से लेकर जाया करते थे, घर का दूध घर का पानी हुआ करता था, तभी पितृदोष खत्म हुआ करता था। घर से टोकरी में चीनी हुआ करती थी। हम सब कुछ मांगा मूंगी। मैंने तो आंटियों को देखा है दीपक जला रही है, किसी का दीपक जला हुआ है बुझ गया, उसे फेंक कर उसमें अपनी जोत जला रही है। आपको अगर झूठे बर्तनों में मैं खाना दूं तो आपको कैसा लगेगा? तो ऐसा व्यवहार आप भगवान के साथ मत करिए। श्रृंगार नहीं करना तो मत करिए। जो लोग भगवान का श्रृंगार खराब कर रहे हैं आप उसे सिर्फ सही कर दीजिए। भगवान के मंदिर में गुलाब के फूलों से सजाने से, गुलाब के फूलों की माला अर्पण करने से, गुलाब के फूल मंदिर के मुख्य दरवाजे पर लगाने से जिनका विवाह नहीं हो रहा होता उनका विवाह जल्दी हो जाता है और रास्ते खुलने शुरू हो जाते हैं। आपको मेरी ये वीडियोस कैसी लग रही हैं ये ज़रूर बताइएगा। हमारी तरफ से कोशिश है कि हम आपको बारह ग्यारह वीडियोस शिवरात्रि पर ज़रूर दें जिससे आपका भाग्य उदय हो। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त। जय जय शंकर भगवान, जय गंगा मैया, जय भोलेनाथ, जय माँ गौरा, जय शिव परिवार और जय मेरा यूट्यूब परिवार। जय माता दी।